Welcome to channel garden queen friend. हमारे गार्डन में जो ये Marigold के, जिनको गेंदा भी बोलते हैं, कितने प्यारे प्यारे फूल लगे हैं और सब चाहते हैं कि सबके गार्डन में इतने प्यारे प्यारे फूल लगें। और इनको लगाना भी जो होता है बहुत ही आसान होता है। आप इनको बीज से भी लगा सकते हो, कटिंग से भी लगा सकते हो। आज हम अपनी वीडियो में ये सब ही बताएंगे कि इसको आप कैसे ग्रो कर सकते हो और इतने बड़े बड़े और सुंदर सुंदर फूल कैसे पा सकते हो। तो वीडियो में बने रहें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी करें और बेल आइकन को भी ज़रूर से प्रेस करें, क्योंकि अगर बेल आइकन को आप प्रेस करते हो तो आपको आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता है। जो Marigold होता है बहुत ही प्यारा फूल होता है और Marigold जो होता है बहुत ही इजी टू ग्रो होता है और इसे आप पुराने सीड से भी ग्रो कर सकते हो और मार्केट से बने बनाए अगर प्लांट लेते हो आपको फिफ्टी रुपीज़ में मिलेंगे, बहुत कॉस्टली मिलते हैं और उन पर एक बार ही फ्लावरिंग होती है, फिर नहीं होती है, क्योंकि जो उन पर फूल सेट होते हैं, जो कलियां बनी रहती है बस वही खिल पाती है, उसके बाद नहीं आती। और अगर आप खुद से तैयार करके पौधा लगा रहे हो वो आपको लंबे टाइम तक फ्लावरिंग देगा और आपके गार्डन में बना भी रहेगा। तो फ्रेंड, ये इतने प्यारे प्यारे फूल आप भी अपने गार्डन में लगा सकते हो, बहुत ही आसान है। इन्हें कटिंग से भी लगा सकते हैं और सीड से प्लांट तैयार करके भी लगा सकते हैं। हमने ये सभी पौधे जो हैं पुराने सीड से तैयार किए हैं, जो हमने पिछले साल का बीज कलेक्ट करके रखा हुआ था उसी को लगाकर अपने पौधे तैयार किए हैं। और ये सभी पौधे किसी अलग पोट में नहीं है, पौधों के पास में ही पौधे हैं। मतलब एक जो पोट होता है उसके अंदर दो दो पौधे हैं। ये हमारा पुराना सीड है, जब बीज इस तरह काला पड़ जाए, पक जाए पूरी तरह, वो ही ग्रो होगा। अगर आप कच्चा फूल तोड़कर उसके अंदर वाइट वाइट सीड रहते हैं उनको लगाओगे तो वे बिल्कुल से ग्रो नहीं होंगे। ये जब काला पड़ जाता है, देखिए आप जिस टाइम ये काला पड़ जाता है इसको आप छाया में सुखा कर रख लीजिए और जब आपका मन हो तब लगा लें। गेंदे कई तरह के आते हैं, जो होते हैं परमानेंट भी फ्लावरिंग करते हैं और सीजनल भी आते हैं, जो सर्दियों के लगाए जाते हैं, गर्मियों के लगाए जाते हैं। हमारे पास जो ये सीड हैं ये हमारे सर्दियों के ही गेंदे के हैं, तो हमने इनको लगाया और अब इन पर फ्लावरिंग भी हो रही है। इनको मैंने अगस्त में ही लगाया था, अगस्त में लगाया, सितंबर का मंथ गया और अक्टूबर में देखिए आप कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। बस इसके लिए आप जब भी इसको लगा रहे हो इसको, क्योंकि ये हैवी फ्लावरिंग करता है, इसको जो है आपको फर्टिलाइज करना होगा, मतलब इसको लिक्विड fertilizer जो होता है देना होता है, जो आप पंद्रह दिन में दे सकते हो, जिससे आपको ज़्यादा फ्लावरिंग मिले और आपका प्लांट भी लंबे टाइम तक चले। अगर आप फ्लावरिंग नहीं करोगे तो उस पर एक बार ही सॉरी, अगर आप उसमें fertilizer नहीं दोगे तो उस पर एक बार ही फ्लावरिंग होगी, फिर नहीं होगी, फिर आपका पौधा ख़त्म हो जाएगा। एक बार को जो होता है डोरमेंसी में चला जाएगा, फिर दोबारा ही उसके अंदर जो है न्यू ब्रांच आएंगी, फिर कली बनेंगी, फिर फ्लावरिंग होगी। तो देखिए इसके लिए हमने इस गमले में, हमारे पास काफ़ी बड़ा गमला है, पोट है, ये नींबू का प्लांट है, इसी की जड़ में हमने मिट्टी को खोद लिया है और उसे भुरभुरा बना लिया है। मिट्टी तो हमारी जो है पोट की भुरभुरी ही रहती है, उसी में हमने अपने सीड को बिखेर दिया। बिखेरने के बाद उसके ऊपर थोड़ा-थोड़ा मिट्टी को कवर कर दिया है, जिससे हमारा सीड जल्दी से हो जाए। इसको हमने कटिंग से तैयार किया और इस पर भी अच्छी जो है फ्लावरिंग हो रही है। ये हमारा पौधा है, पुराना जो प्लांट था हमारे पास उसी की कटिंग को हमने ग्रो किया है और ये कटिंग हमारी इतनी हो गई है क्योंकि ये हमें दो तीन मंथ से कंटिन्यू फूल दे रहा है प्लांट, तो इसकी स्थिति ऐसी है। और ये हमारे न्यू प्लांट है सभी, इन पर देखो कित कितनी कली आ रही हैं और कितने हरे भरे हैं। फ्लावरिंग भी जो होती है अच्छे फूल हैं, बड़े बड़े फूल आते हैं साइज में। ये सभी हमने जो है एक ही पोट में लगाए हुए हैं क्योंकि हमारे पास कोई पोट अभी खाली नहीं है। पोट खाली मिलेगा तो हम इनको ज़रूर से लगा लेंगे, पर अभी जो है पोट इतने खाली नहीं है। और ये सब हमारे न्यू प्लांट हैं, इन पर कली आ रही हैं, फ्लावरिंग आनी शुरू हो गई है। और ये फ्लावरिंग जो है हमारी पूरी जो विंटर होगी, पूरी सर्दियों का जो मौसम रहेगा, पूरी सर्दियों की मौसम यही प्लांट हमारे फ्लावरिंग करते रहेंगे। बस हम इनको जहाँ भी हमारा फूल पुराना होता है, सूख जाता है, उसको हम पिंच करेंगे, मतलब काट कर हटा देंगे और फिर हमारे प्लांट पर वहीं से न्यू ब्रांच आएगी और दूसरी फ्लावरिंग होगी। हम इनके अंदर सीड नहीं बनने देंगे। अगर हम सीड बनने देंगे तो हमारा पौधा कमज़ोर हो जाएगा और फिर वो लंबे टाइम तक फ्लावरिंग नहीं कर पाएगा। ये सभी हमने कटिंग से तैयार किए हैं। ये हमने पुराने प्लांट की ही कटिंग लगाई हुई है। देखो कितना प्यारा फूल है। अगर आप कटिंग से तैयार करना चाहते हो तो बहुत ही जल्दी फ्लावरिंग आ जाती है, और अगर सीड से लगा रहे हो तो आपको कुछ टाइम के लिए वेट करना होता है। Marigold, Marigold जो होता है फूल सबसे बेस्ट होता है और आप नॉर्मल सा एक fertilizer देते रहिए, आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप काउ डंक लीजिए, उसे दो तीन दिन के लिए छोड़ दीजिए, उसके बाद आप उसे पानी को अपने प्लांट के अंदर डाल दीजिए, आपका प्लांट हैवी फ्लावरिंग करेगा। वो कोई भी प्लांट हो सकता है, फूल देने वाला, फल देने वाला, सब्जी देने वाला, कोई भी पौधा हो आपका, उसी में आप fertilizer दीजिए और आपके पौधे में फ्लावरिंग फ्रूटिंग सब होगी। देखिए ये fertilizer है, हमने काउ डंग से तैयार किया है। इसको हमने दो तीन दिन के लिए छोड़ दिया था, उसके बाद इसको हम अपने सभी पौधों में यूज करेंगे। देखिए ये छोटा सा हमने काउ डंग का टुकड़ा लिया है और इसको अब हम अपने सभी प्लांट में देंगे, क्योंकि जो होते हैं Marigold हैवी फ्लावरिंग करते हैं तो इनको fertilizer देना पड़ता है पंद्रह दिन के बाद। आप इनको fertilizer पंद्रह दिन के बाद दिए, और अगर आप इनके लिए मिट्टी बनाकर लगा रहे हैं तो फिर आप ऐसा कर सकते हो, जिस मिट्टी को बनाकर जिसमें आप पौधा लगा रहे हो आप उसमें एक बार पौधा लगा दीजिए, फिर उसके एक मंथ बाद आप उसको fertilizer दीजिए। एक मंथ तक कोई fertilizer ना दीजिए, आपका पौधा फिर भी अच्छी ग्रोथ करेगा। तो ऐसे ऐसे करके हम धीरे धीरे सभी में एक एक जो होता है मग डाल देंगे fertilizer का हमारे पौधे, जिससे कमज़ोर ना पड़े। देखिए कितना प्यारा फूल है रेड कलर का, ये भी मैंने कटिंग से प्लांट तैयार किया है, जो पिछले साल का प्लांट था उसी की कटिंग को लगा दिया था अगस्त में, और अब इतनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। इसको मैंने कई पॉट में लगाया है इस कलर के प्लांट को। जो ये हमारा गेंदा होता है और जो सीड से लगाते हैं हम लाल वाला गेंदा, वो काफ़ी बड़ा हो जाता है और जाकर वो मार्च मतलब फरवरी एंड में जाकर फ्लावरिंग करता है। और इस वाले जो ये हाईब्रिड रेड वाला गेंदा रहता है, ये हमें बहुत जल्दी फ्लावरिंग दे देता है। ये हमारा गुडल का है, इस पर भी काफ़ी कली आई हुई है और इसमें भी हमने जो है ये fertilizer डाल दिया है, क्योंकि इसका कोई नुकसान नहीं है। जो Organic fertilizer रहते हैं उन्हें आप किसी भी तरह के पौधे में दीजिए, उनसे कोई नुकसान नहीं होता, बस उनका फ़ायदा ही होता है। तो हमने वो सभी पौधों में थोड़ा-थोड़ा डाल दिया है, जो हमारे पौधे फ्लावरिंग कर रहे हैं उनमें भी हमने थोड़ा-थोड़ा डाल दिया है। इधर ये जो हमारे सारे Marigold के प्लांट हैं, इनमें भी हम इसी तरह अपना लिक्विड fertilizer डाल देंगे। और आप भी फ्रेंड अगर ये काम करते हो अपने Marigold के प्लांट में तो आपको भी इसी तरह फ्लावरिंग मिलेगी। कौन नहीं चाहता कि उसके गार्डन में फ्लावरिंग ना हो, सब चाहते हैं। और जब इतने प्यारे प्यारे फूल खिलते हैं तो मन बहुत खुश होता है, बहुत ही सुकून मिलता है और एक अलग ही खुशी होती है जब आप कोई प्लांट लगाते हो, उससे आपको बेस्ट रिजल्ट मिलते हैं, आपका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट रहता है, तो आपको बहुत ही खुशी होती है। तो खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं होता। और अभी ये गेंदा जो है खिल रहा है, मतलब अभी ये और खिलेगा, काफ़ी बड़ा हो जाता है। इसकी जो ये पत्तियां हैं पीछे को जो है चली जाती हैं, बिल्कुल गोल एक बॉल की तरह बन जाता है। फ्रेंड अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना। Bye bye, thank you for watching.